Hello friends, welcome to FDS pharmacy. तो आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं जो Diploma in Pharmacy का सब्जेक्ट है Human Anatomy and Physiology, इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं। हम क्या देखेंगे, जो Human Anatomy and Physiology है डी फार्मा फर्स्ट ईयर का, उसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हम अब देखेंगे, क्योंकि एग्जाम वैसे भी आने वाले हैं अब, इसलिए हमने कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन प्रिपेयर किए हैं। उससे क्या है कि आप उसको पढ़ के एग्जाम क्लियर कर सकते हो। ठीक है, अगर आप इसका PDF download करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पे अवेलेबल है fdspharmacy.in पर, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से भी जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। और वीडियो क्लासेस के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज की क्लास को अब हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे जो चैप्टर 1 है। चैप्टर 1 कौन सा है, Human Anatomy and Physiology. इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन है write the scope of anatomy and physiology. हमें इसमें क्या लिखना है, स्कोप लिखना है किसका, एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का। ठीक है, ये हो गया। आंसर कुछ इस तरह से लिखोगे अगर ये क्वेश्चन पूछ लिया जाए तो। हम आंसर को डिटेल में एक्सप्लेन नहीं कर रहे हैं, हम खाली इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेके आए उनके लिए आपके लिए आंसर्स भी लेके आए, जिससे कि आप जो क्वेश्चन है उनके आंसर्स भी क्लियर कर सको। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड देखेंगे हम चैप्टर 1 में, define various terminology used in the anatomy. यानी जो एनाटॉमी में वेरियस टर्मोलॉजीज हैं वो यूज होती हैं, उन्हें आप डिफाइन कीजिए। जैसे डायरेक्शनल टर्म्स हो गए, ठीक है, प्लेन्स ऑफ बॉडी हो गई और बॉडी कैविटी हो गई, ये सारी क्या है आपको डिस्कस करनी है एक क्वेश्चन में। ठीक है, अब हम देखेंगे चैप्टर 3 में कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चैप्टर 2 हमने इसमें डिस्कस नहीं किया है क्योंकि चैप्टर 2 बहुत ईजी है, इसलिए पूरा पढ़ लिया है। अब हम देखेंगे चैप्टर 3 में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से। जैसे चैप्टर 3 है Tissue of Human Body. ठीक है, तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है इसमें explain the tissue of human body. यानी हमें क्या करना है, जो टिश्यू है ह्यूमन बॉडी को उसको एक्सप्लेन करना है। ठीक है, तो कुछ इस तरह से आप आंसर लिखोगे, पहले कुछ डेफिनेशन लिख दोगे, टाइप्स लिख दोगे, क्लासिफिकेशन कर दोगे और उनके फंक्शन लिख दोगे। अब देखते हैं question number 2, write the note on epithelial tissue, muscular tissue, connective tissue and nervous tissue. यानी आपको जो एपिथेलियम टिश्यू है इसके ऊपर, मस्कुलर टिश्यू के ऊपर कुछ नोट लिखनी है, यानी बतानी है कि है क्या, इनके एग्जाम्पल बताने, इनका फंक्शन बताना है मस्कुलर टिश्यू का, कनेक्टिव टिश्यू का और नर्वस टिश्यू का। तो देखिए आप कैसे लिखोगे, जैसे ये एपिथेलियम है तो चाहे आप किस इस तरह लिखोगे, देखिए एग्जाम्पल लिख देंगे, स्ट्रक्चर लिख देंगे, ठीक है, और जो सब डिवाइडेड है यानी क्लासिफिकेशन है वो लिख दोगे और फंक्शन लिख दोगे उनका। अब सेकंड क्या है, सेकंड है मस्कुलर टिश्यू, ठीक है, इसका भी सेम वही है। थर्ड है स्मूथ मसल्स, कार्डिक मसल्स, ये सारे किस में आते हैं, इसमें ही आते हैं मस्कुलर टिश्यूज में। थर्ड है कनेक्टिव टिश्यू, ठीक है, ये सारे इसमें ही आते हैं, fibrous connective tissue types, bone tissue, ये सारी चीज़ें इसमें ही आते हैं। फोर्थ क्या है, फोर्थ है बोन टिश्यू, इनके फंक्शंस लिखने हैं आपको।
और ये हो गया नर्वस टिश्यू के बारे में, उनके फंक्शंस। खाली क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि नर्वस टिश्यू के बारे में बताइए, तो आप इतना आंसर लिख सकते हो, ठीक है। अब देखते हैं हम चैप्टर नंबर 4 जो Osseous System है, इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है write a detail note on appendicular skeleton, यानी जो अपेंडिकुलर स्केलेटन है उसके ऊपर आपको नोट लिखनी है डिटेल में, ठीक है। तो देखिए कुछ इस तरह लिखोगे, जैसे अपेंडिकुलर क्या होता है वो, और उसके स्ट्रक्चर एंड फंक्शंस, वो सारी चीज़ें, structure and function of pelvic girdle, ये सारे पॉइंट आप लिखोगे जब एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाएगा, ठीक है, कुछ इस तरह से। क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, isolate in brief note on axial skeleton, यानी इसमें हमने जो अपेंडिकुलर मतलब जो प्रीवियस हमने किसकी बात की थी, अपेंडिकुलर स्केलेटन की, अब हम बात करेंगे एक्सियल स्केलेटन की। इसमें ये दो ही इंपॉर्टेंट है, ये स्पेलिंग गलत हो गया, दो ही इंपॉर्टेंट है इसमें, तो आप जरूर मतलब पढ़ के जाएं और इसमें से क्वेश्चन कंपलसरी एक क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। और वैसे जो हम क्वेश्चंस प्रोवाइड कर रहे हैं उनको आप पढ़ लोगे तो आपका एग्जाम इजीली क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। ये देखिए सारे जो बोन्स हैं किस में आते हैं, एक्सियल बोन्स में आते हैं, वो सारे एक एक करके डिटेल में इसमें दिए हुए हैं, आप देख सकते हो। वर्टिब्रल कॉलम के बारे में फंक्शन है, रिब्स के बारे में, तो इनके बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है। तो हमने जो क्वेश्चंस प्रोवाइड करें उसका आप PDF download करके पढ़ सकते हो, ठीक है। देखिए थर्ड क्वेश्चन क्या है, जॉइंट्स क्या है ये आप एक्सप्लेन करिए, तो ये क्वेश्चन भी आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, डिस्क्राइब सम जॉइंट डिसऑर्डर, यानी जो जॉइंट डिसऑर्डर होते हैं उनको डिस्क्राइब कीजिए और सम कॉमन जॉइंट डिसऑर्डर बताइए। ये सारी चीज़ आपको बतानी है। रूमेटॉइड आर्थराइटिस हो गया, उनके बारे में लिखा है, ठीक है। ऑस्टियोपोरोसिस हो गई, ऑस्टियोआर्थराइटिस हो गई, ये एक एक करके डिटेल में बताए गए हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हम देखेंगे जो चैप्टर नंबर 5 है उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन कौन से हैं हेमेटोपोएटिक सिस्टम में, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए क्वेश्चन क्या है, write a detail note on blood, यानी ब्लड के ऊपर आपको नोट लिखनी है विद कंपोजिशन, उसके कंपोजिशन भी लिखने हैं। देखिए ब्लड के बारे में यहाँ पे लिख दिया, उसके बाद कंपोजिशन लिख दिए हैं, ठीक है, एक एक करके। तो क्वेश्चन ये भी आ सकता है कि ब्लड की कंपोजिशन लिखिए, तो आप खाली ये कंपोजिशन लिखना स्टार्ट कर दोगे, ठीक है। ये देखिए रेड ब्लड सेल्स हो गई, ये सारे क्या है जो ब्लड के कॉम्पोजिशन है वो है। अब क्वेश्चन नंबर 2 देखिए, write a short note on blood group, यानी जो ब्लड ग्रुप है उसके ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखनी है और कोगुलेशन ऑफ the blood के ऊपर। ये देखिए ब्लड ग्रुपिंग के ऊपर इसमें है, और नेक्स्ट इसमें जो ब्लड ग्रुपिंग है वो ABA blood grouping होती है, RH blood grouping होती है, वो डिटेल में एक्सप्लेन किया गया है। सेकंड है ब्लड क्लॉथिंग के बारे में भी, ठीक है, मैकेनिज्म कैसे है ब्लड क्लॉथिंग की, वो सारी चीज़ें। क्वेश्चन ब्लड क्लॉथिंग के लिए भी आ सकता है, तो आप उस जब अगर ब्लड क्लॉथिंग के लिए पूछा जाए तो आपको इतना लिखना पड़ेगा, ठीक है। अब देखते हैं हम जो चैप्टर नंबर 6 है लिम्फेटिक सिस्टम, उसमें इंपॉर्टेंट कौन कौन से क्वेश्चंस हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कौन कौन से हैं चैप्टर नंबर 6 में, कौन सा है लिम्फेटिक सिस्टम। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है कि लिम्फेटिक सिस्टम को डिफाइन कीजिए, ये क्वेश्चन आ सकता है। Write the composition of lymphatic system के कॉम्पोजिशन, तो देखिए कुछ इस तरह से आप पॉइंट में लिख दोगे।
और ठीक है। अब सेकंड क्वेश्चन है write a detail note on structure and function of lymph node, यानी जो स्ट्रक्चर और फंक्शन लिखना है किसका, लिम्फ नोड का एंड लिम्फ वेसल्स का, ठीक है। जो लिम्फ नोड होते हैं, वेसल्स होते हैं, इनके फंक्शन बताना और आपको स्ट्रक्चर। देखिए लिम्फ नोड के बारे में टाइप्स है, फंक्शंस हैं, ठीक है। इस तरह से लिम्फ वेसल्स के बारे में भी है, फंक्शंस हैं उनके, ठीक। क्वेश्चन नंबर 3 देखोगे आप तो क्या है, describe the lymphatic organs and tissue, यानी जो लिम्फेटिक सिस्टम में ऑर्गन्स और टिश्यूज होते हैं वो आपको डिस्क्राइब करने हैं। तो देखिए लिम्फेटिक ऑर्गन टिश्यू, जैसे प्राइमरी लिम्फेटिक ऑर्गन होते हैं, सेकेंडरी, ये आपको लिखना है, फंक्शन ऑफ स्प्लीन, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए कौन सा है, write a short note on lymph के ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखने को कह सकता है, यानी 3 मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है, तो आप इतना लिखोगे तो भी वो हो जाएगा, ठीक है। अब हम देखेंगे चैप्टर नंबर 7 जो कि कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है, इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है डिस्क्राइब the cardiovascular system. इसमें आपको क्या है, जो कार्डियोवास्कुलर सिस्टम है उसको डिस्क्राइब करना है, उसको बताना, मतलब वो बताना है कार्डियोवास्कुलर सिस्टम होता कैसे, उसमें कैसे काम किया जाता है और कुछ लिए होता है, उसमें फंक्शन क्या है, वो सारी चीज़ें इसमें, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 2 देखोगे तो क्या है, draw the diagram of heart and label it, यानी ये कंफर्म है कि आपको HAP में एक ना एक डायग्राम तो दिया ही जाएगा। रिप्रोडक्टिव सिस्टम से हो गया, चाहे हार्ट का सिस्टम हो गया, चाहे सेंस ऑर्गन्स हो गए, आपको एक ना एक तो जो डायग्राम आपको पूछा जाएगा विथ लेबलिंग के साथ, क्योंकि उनको आपको लेबल भी करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये देख के जाएं जरूर आप हार्ट का। अब देखते हैं उसके बारे में भी लिखा हुआ भी है, जैसे हमने इसमें आंसर में प्रोवाइड किया है, जैसे हार्ट के बारे में तो एक एक पॉइंट हमने लिखा भी हुआ है। अगर आप पढ़ के जाओ तो पढ़ के जा सकते हो, क्योंकि टाइम नहीं लगता है इसमें, नोट्स बने हुए हैं, आप इजीली पढ़ के जा सकते हो। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, what are the different type of blood vessels present in body, यानी different types of blood vessels जो प्रेजेंट होते हैं बॉडी में वो कौन कौन से हैं। Describe the anatomy of blood vessels, यानी एनाटॉमी डिस्क्राइब करना है, मतलब जो ब्लड के वेसल्स हैं उनकी एनाटॉमी डिस्क्राइब करनी है आपको, ठीक है। तो ये देखिए ब्लड वेसल्स के बारे में भी है। क्वेश्चन नंबर 4 देखिए क्या है, describe the various blood circulation method, यानी जो ब्लड सर्कुलेशन मेथड है, जैसे सिस्टमेटिक सर्कुलेशन हो गया, पल्मोनरी सर्कुलेशन, पोर्टल सर्कुलेशन, ये आपको लिखना है। क्वेश्चन इसमें से भी आ सकता है, खाली पल्मोनरी का सर्कुलेशन पूछ ले या कोरोनरी सर्कुलेशन पूछ ले, तो हमने इसमें एक एक करके सारे लिखे हुए हैं, जिससे क्या है कि अगर क्वेश्चन पल्मोनरी सर्कुलेशन से भी आए तो आप ये PDF जरूर देख के जाएंगे तो आपको लिखने में बहुत ही आसानी होगी, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 5 देखिए, write a note on blood pressure पे आपको नोट लिखनी है और it regulation, यानी ब्लड प्रेशर के ऊपर आपको नोट लिखनी है और वो रेगुलेट कैसे करता है उसके ऊपर लिखनी है, ठीक है। अब हम देखेंगे चैप्टर नंबर जो 8 है रेस्पिरेटरी सिस्टम, उसके इंपॉर्टेंट, मतलब इसमें कौन कौन से क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं जो कि एग्जाम में आ सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले देखिए कि आपको रेस्पिरेटरी सिस्टम ही आ सकता है कि ड्रॉ करने को कह दे और उसके पार्ट्स हैं उनको एक्सप्लेन करने को कह दे, ठीक है। जैसे नोज हो गया, pharynx, larynx, trachea, bronchi and lungs and alveoli. साथ साथ साई ये भी हो सकता है कि आपको किसी एक के बारे में पूछ ले या ट्रैकिया के बारे में पूछ ले, ब्रोंकी या ब्रोंकियोल्स के बारे में पूछ ले। तो हमने क्या है कि इसमें सारे एक एक पॉइंट में हमने एक्सप्लेन किए हुए हैं उनके बारे में भी, जैसे नोज के बारे में है इसमें, ठीक है, इसमें फायरेक्स के बारे में, लायरेक्स के बारे में भी है, ट्रैकिया के बारे में है, ब्रोंकियोल्स के बारे में भी है और लंग्स के बारे में है, ठीक है, और एल्वोलाई के बारे में भी है। तो आप डिटेल में पढ़ के जाएं क्योंकि हमने इसमें सारे पॉइंट कवर किए हैं, क्योंकि कहीं से भी क्वेश्चन आ सकता है ऐसा कि ब्रोंकियोल या ब्रोंकी के बारे में पूछ ले तो आप लिखने में जल्दी लिख सको, क्योंकि आप ये अगर आप इस टाइम पे बुक उठा के पढ़ोगे तो उसमें इतना मतलब जल्दी पढ़ नहीं पाओगे जितना ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन में प्रोवाइड किए हैं। नीचे आंसर्स दिए हुए हैं, आप इनको पढ़ के जाएँ, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 कौन सा इंपॉर्टेंट है इसमें, write a short note on respiratory volume, यानी रेस्पिरेटरी वॉल्यूम पे आपको शॉर्ट नोट लिखनी है और कैपेसिटी पे, उसकी कैपेसिटी पे, ठीक है। तो ये देखिए ये पूरा आंसर इसमें लिखा हुआ है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए important, explain the mechanism of respiration, यानी जो मैकेनिज्म है रेस्पिरेशन का वो आप एक्सप्लेन करिए, ये क्वेश्चन आ सकता है। तो ये आपको लिखना पड़ेगा कुछ इस तरह से। इसमें सारे पॉइंट्स कवर किए गए हैं, आपको पूछ लिया जाए ये क्वेश्चन तो आप इतने आंसर लिख के आओगे, पूरे नंबर आपको मिलेंगे, ठीक है। अब देखते हैं हम चैप्टर नंबर 9 जो है डाइजेस्टिव सिस्टम, इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं तो write a short note on digestive system, इसमें यानी पिछले जो हमने चैप्टर नंबर 8 है उसमें बात की थी रेस्पिरेटरी सिस्टम के बारे में, तो वो आपको याद रखना है, इसमें डाइजेस्टिव सिस्टम के बारे में है, ठीक है। और सेकंड क्वेश्चन क्या है, describe the anatomy of digestive intestine tract, यानी जो डाइजेस्टिव इंटेस्टाइन ट्रैक है इसके बारे में आपको पूछ सकता है पूरा, मतलब जो उसके पार्ट्स हैं जैसे ओरल कैविटी हो गई, फायरेक्स हो गई, ईसोफेगस, स्टमक, स्मॉल इंटेस्टाइन, इनके बारे में इनके एक चीज़ के बारे में पूछ सकता है, यानी किसी या लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में पूछ ले शॉर्ट क्वेश्चन में। तो हमने क्या है कि इसमें आंसर में सारी चीज़ कवर किए हुए हैं, अगर आप आंसर पढ़ोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। हाँ, कहीं से भी क्वेश्चन आएगा इसमें से, या स्टमक के ईसोफेगस के बारे में पूछ रहे हो तो आप लिख सकते हो ईजिली। तो देखिए ये ओरल कैविटी के बारे में है, ये टीथ के बारे में है, ये टंग के बारे में, ये फायरेक्स के बारे में, ईसोफेगस के बारे में, सारे चीज़ों के बारे में हमने इसमें दिया हुआ है। स्टमक के बारे में, स्मॉल इंटेस्टाइन, उनके फंक्शन, क्वेश्चन ये आ जाएगा स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में लिखिए और उनके फंक्शंस लिखिए, तो आप इजीली लिख सकते हो। ये लार्ज इंटेस्टाइन के बारे में हो गया, ठीक है। ये सलाइवरी जो ग्लैंड्स हैं उनके बारे में हो गया, लीवर हो गई, गॉल ब्लैडर, देखो गॉल ब्लैडर के बारे में भी दिया हुआ है। गॉल ब्लैडर के क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि गॉल ब्लैडर के बताइए, उसके फंक्शन बताइए, तो आप इतना लिखोगे तो आपके पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। अब देखते हैं हम क्वेश्चन नंबर 3 कौन सा इंपॉर्टेंट है, explain the physiology of digestive intestinal tract, यानी फिजियोलॉजी आपको एक्सप्लेन करनी है, यानी वो काम कैसे करते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें सारी चीज़ें दी हुई हैं, ठीक है, पूरा आंसर इसमें दिया हुआ है, आप इसको एक बार पढ़ लें या रिवाइज कर लें तो आप इजीली आंसर दे सकते हो। अब हम देखेंगे जो चैप्टर नंबर 10 है स्केलेटन मसल्स, इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि एग्जाम में आ सकते हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन है Write a short note on skeletal muscles, यानी स्केलेटल मसल्स पे आपको शॉर्ट नोट लिखनी है, यानी स्केलेटल मसल्स के बारे में पूछ सकता है, तो आप इस तरह से कुछ लिखोगे आंसर को। सेकंड क्वेश्चन क्या है, give the physiology of skeletal muscle contraction, यानी जो स्केलेटल मसल है ये कॉन्ट्रैक्शन होती है, मतलब ऐसे कॉन्ट्रैक्ट होती हैं, तो उसकी आप फिजियोलॉजी बताइए वो होती कैसे है, ये क्वेश्चन भी आ सकता है, तो ये इसमें लिखे हुए हैं आंसर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, give the detail note on sliding filament theory, यानी जो स्लाइडिंग फिलामेंट थ्योरी है इसके ऊपर आपको बताना है ये है क्या, पूरे इसमें स्टेप्स कौन से इन्वॉल्व हैं ये बताना है आपको, लिखना भी है। तो इसमें हमने आंसर में लिखा हुआ है, सेम इसी तरह से आप लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, write the disorder of skeletal muscles, यानी जो स्केलेटल मसल्स है इसके डिसऑर्डर आपको लिखने हैं, ठीक है। टाइप्स हो गए, सिम्टम्स वगैरह, ये सारी चीज़ें आपको लिखनी है इसमें। देखिए ये सारे पॉइंट्स इसमें दिए हुए हैं, ठीक है, किस किस पे इम्पैक्ट पड़ता है, ट्रीटमेंट कैसा है, डायग्नोस कैसा है। अब हम देखेंगे जो चैप्टर नंबर 11 है नर्वस सिस्टम, इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो देखिए सबसे पहला है describe a short note on nervous system, या आपको नर्वस सिस्टम पे शॉर्ट नोट लिखनी है, जैसे इसमें क्लासिफिकेशन लिख सकते हो और पहले कुछ जो है बेसिक उसके बारे में इंट्रो लिख सकते हो, डेफिनेशन लिख सकते हो और फिर क्लासिफिकेशन, ठीक है। अब देखिए इसमें question number 2, give the brief note on CNS, यानी इस सेंट्रल नर्वस सिस्टम पे आपको ब्रीफ नोट लिखनी है सारी चीज़ें। देखिए इसमें ब्रेन और इसके पार्ट्स, इसमें से भी क्वेश्चन कंफर्म है आपको। देखिए हमने बड़ा ये मतलब आंसर थोड़ा लॉन्ग हो गया है, पर इसमें सारी चीज़ें कवर हैं जो कि एग्जाम में आ सकती हैं, तो आपको इसको जरूर पढ़ना है। देखिए पार्ट्स ऑफ ब्रेन हैं इसमें, ठीक है, लोब, सेरेब्रम, सारे हमने जो ब्रेन से रिलेटेड जो क्वेश्चन आ सकते हैं वो एक ही आंसर में हमने कवर कर दिया, क्योंकि आप मल्टीपल क्वेश्चन पढ़ोगे तो बहुत टाइम जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए मिड ब्रेन के बारे में है, स्पाइनल कॉर्ड के बारे में भी है इसमें। और क्वेश्चन नंबर 3 है write a detail note on peripheral nervous system, यानी जो PNS है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम, इसके ऊपर डिटेल नोट लिखना है, यानी बताना है कि पेरिफेरल नर्वस सिस्टम है क्या, उसके बारे में डिटेल में लिखना है। ऑटोनोमस नर्वस सिस्टम के बारे में भी। अब हम देखेंगे जो चैप्टर नंबर 12 है सेंस ऑर्गन, इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं। तो देखिए सबसे पहला इसमें क्वेश्चन है write a note on sense organs, यानी सेंस ऑर्गन्स के ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखनी है। इसमें कौन कौन से वो आते हैं, tongue, nose, ear, eye, skin, ये किस किस के काम आते हैं, वो सारी चीज़ें। और हमने इसमें एक एक चीज़ के बारे में भी एक्सप्लेन कर दिया है, जैसे टंग के बारे में सारी चीज़ एक्सप्लेन कर दी है। और खाली टंग के बारे में पूछ ले तो आप टंग के बारे में लिख सकते हो, जो यार टंग ऑर्गन है उसके बारे में पूछ ले तो देखिए इसमें लिखा हुआ है एनाटॉमी, फिजियोलॉजी है, उसके फंक्शंस है, सारी चीज़ें इसमें लिखे हुई हैं, ठीक है। या नोज़ के बारे में पूछ ले या ईयर के बारे में पूछ ले तो आप इजीली लिख सकते हो, आई के बारे में भी पूछ सकता है और स्किन के बारे में, ठीक है। अब हम देखते हैं जो चैप्टर नंबर 13 है यूरिनरी सिस्टम, इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं।
तो इसमें सबसे पहला क्वेश्चन क्या है, डिस्क्राइब the urinary system, यानी जो यूरिनरी सिस्टम है ये आपको डिस्क्राइब करना है, यानी बताना है यूरिनरी सिस्टम होता क्या है, उसमें पार्ट कौन कौन से होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 2 है draw a label diagram of human urinary system and explain each organ in detail, यानी जो यूरिनरी सिस्टम है वुमेन का उसमें जो भी पहले तो वो एक्सप्लेन करना है, उसका डायग्राम बनाना है और उसके बाद जो उसमें ऑर्गन्स प्रेजेंट है वो डिटेल में एक्सप्लेन करना है। तो मैं यही बता रहा हूँ कि आपको पक्का एक डायग्राम आएगा ही आएगा 5 नंबर के क्वेश्चन में, तो आप जरूर देखें, या तो यूरिनरी सिस्टम के बारे में या CVS के बारे में या जो ब्रेन के बारे में पूछ सकता है या हार्ट के बारे में, तो कहीं से ना कहीं से आएगा ही आएगा, तो आप जरूर पढ़ के जाएँ। तो जैसे किडनी हो गई, ठीक है, इसमें जो पूरा कवर किया हुआ है हमने इसी में, यूट्रस के बारे में भी है, या खाली यूट्रस के बारे में पूछ ले तो आप इसमें से आंसर लिख सकते हो। यूरिनरी ब्लैडर के बारे में पूछ ले, यूरिनरी ब्लैडर में क्या होता है, वो क्या है और उसका फंक्शन क्या है, वो सारी चीज़ें आप इसमें से लिख सकते हो, ठीक है। ये यूरेथ्रा के बारे में पूछ ले तो। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 3 जो कि इंपॉर्टेंट है, explain the physiology of urinary formation, यानी जो यूरिन कैसे बनता है इसका फिजियोलॉजी पूरा इसमें दिया हुआ है, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, write a detail note on micturition, ठीक है। मिचुरेशन के ऊपर आपको डिटेल नोट लिखनी है, ये क्या होता है, डेफिनेशन, ये भी क्वेश्चन आ सकता है, ये कंफर्म है, ये आप इसको स्टार मार्क कर लीजिए क्योंकि इसमें से क्वेश्चन आएगा। एक्सप्लेन the clearance test, यानी जो क्लियरेंस टेस्ट है इसको एक्सप्लेन कीजिए, होता क्या है, ये कैसे किया जाता है। अब देखते हैं हम चैप्टर नंबर 14 जो एंडोक्राइन सिस्टम है, इसमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए इसमें जो फर्स्ट क्वेश्चन है डिस्क्राइब the endocrine system, यानी एंडोक्राइन सिस्टम आपको बताना है ये होता क्या है, इसमें क्या क्या होते हैं, वो सारी चीज़ें। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है, write a detail note on structure and hormone secreted by pituitary gland, यानी जो पिट्यूटरी ग्लैंड है ये कौन कौन से हार्मोन सीक्रेट करती है और स्ट्रक्चर क्या है, और एड्रेनल ग्लैंड कौन कौन से करती है, थायराइड ग्लैंड कौन कौन से करती है, पैराथायरॉयड ग्लैंड कौन कौन से करती है, पैंक्रियास कौन कौन से करते हैं, गोनाड्स कौन कौन से। तो हमने जो है मल्टीपल, मतलब एक क्वेश्चन का एक क्वेश्चन बना दिया है, जो मल्टीपल क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन बन सकते थे, जैसे पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में एक्सप्लेन कर देता, सेकंड में एड्रेनल ग्लैंड के बारे में हमने एक ही क्वेश्चन बनाया है, जिसमें क्या है कि इसमें से एक क्वेश्चन आपका कंफर्म है, तो आप इसको एक बार देख लोगे तो इसमें से जो क्वेश्चन आएगा वो आप इजीली कर पाओगे। जैसे पिट्यूटरी ग्लैंड के बारे में इसमें है पूरा, ठीक है, जो कि उसमें हार्मोन्स होते हैं वो सारी चीज़ों के बारे में है। ये देखिए एड्रेनल ग्लैंड के बारे में है, उसमें जो हार्मोन्स होते हैं उनके बारे में है, थायराइड ग्लैंड के बारे में है, पैराथायरॉयड ग्लैंड के बारे में भी है, पैंक्रियास के बारे में है डिटेल में, इंसुलिन के बारे में है और गोनड्स के बारे में भी है, ठीक है। तो इसमें से क्वेश्चन आएगा ही आएगा, तो आप किसी मतलब इस आंसर को पढ़ लोगे पीडीएफ में आपको बहुत इजीली समझ में आ जाएगा, पीडीएफ में आप जरूर देखें तो आप क्या है कि आपको ये इतना बड़ा नहीं लगेगा और इजीली आपको समझ में भी आ जाएगा, ठीक है।
अब हम देखते हैं जो चैप्टर नंबर 15 है रिप्रोडक्टिव सिस्टम, इनमें कौन कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन क्या है कि describe anatomy physiology of male and female reproductive system. इसमें से आपको एक आएगा कंफर्म, या तो मेल का पूछ लिया जाएगा या तो फीमेल का। तो देखिए मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम आप देख सकते हो, डायग्राम आपको बनाना है और उनके सारे पॉइंट्स इसमें लिखे हुए हैं, ठीक है। देखिए सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं स्क्रोटम और टेस्टिस के बारे में, ग्लैंड्स के बारे में, ठीक है। ये फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है, इसमें भी सारे एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी लिखे हुए हैं सारी चीज़ों के बारे में, ठीक है। देखिए, ठीक है। और अब सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, write a short note on physiology of menstruation के ऊपर आपको शॉर्ट नोट लिखनी है। ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मेंस्ट्रुएशन के स्टेप बाय स्टेप बताइए कैसे साइकिल होती है या इवेंट्स उसमें क्या क्या होते हैं, तो आपको ये लिखना पड़ेगा। क्वेश्चन नंबर 3 देखिए, एक्सप्लेन the gametogenesis, यानी गैमेटोजेनेसिस आपको एक्सप्लेन करनी कैसे होती है, क्या है उसमें। देखिए सारी चीज़ें इसमें है पॉइंट वाइज। ऊजेनेसिस के बारे में भी क्वेश्चन आ सकता है। क्वेश्चन नंबर 4 क्या है, write the detail note on reproduction, यानी रिप्रोडक्शन पर नोट लिखने को बोला। रिप्रोडक्शन आपको डिटेल में एक्सप्लेन करना है, क्या होता है, कैसे प्रोसेस उसमें क्या है और सारे जो स्टेप्स होते हैं वो सारी चीज़ें उसमें कौन कौन से स्टेप्स जो इन्वॉल्व होते हैं उस प्रोसेस में, वो सारी चीज़ें। देखिए इसमें ये फर्टिलाइजेशन है, क्लीवेज ऑफ जाइगोट है और ब्लास्टोसिस्ट फॉर्मेशन है, इम्प्लांटेशन है, प्रेगनेंसी है, पैचुरेशन है, ये सारी चीज़ें इसमें एक्सप्लेन की गई हैं। देखिए इसमें से एक क्वेश्चन आपका कंफर्म है, किसी भी एक चीज़ के बारे में पूछ सकता है, प्रेगनेंसी के बारे में पूछ ले या इम्प्लांटेशन के बारे में पूछ ले, तो आप इसको जरूर पढ़ के जाएँ, ठीक है। तो देखिए हमने क्या किया आज की क्लास में, सारे जो कि इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं Human Anatomy and Physiology वो सारे कवर कर लिया। आप इनको बस एक बार पढ़ के चले जाएँ, आपका एग्जाम ईजिली क्लियर हो जाएगा, ठीक है। अगर आप इसकी PDF download करना चाहते हो तो हमारी वेबसाइट पर से कर सकते हो www.fdspharmacy.in से, और वीडियो क्लासेस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लें, जो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है वो वहाँ पे हम डेली अपडेट डालते रहते हैं। उससे क्या है कि आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस और अच्छे से हो जाएगी, जो फर्दर हम जो और सब्जेक्ट के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डालने वाले हैं वो आपको ईजिली अवेलेबल हो जाएंगे, ठीक है। और thank you for watching the video.